लाइव तस्विरियम आपको दिखा रहे हैं हरियाना के करनाल जिले से जहां पर आप साफ तस्विरों में देख सकते हैं कि किस परकार से जो एक पोस्टल चलानिंग है वो यहां पर होती हुई जरूर दिखाई दे रही है तोहारी सीजन है और ऐसे में अतिकरमन कम किया कैसे जाए इसी के चलते आप यह देख सकते हैं कि किस परकार से करनाल ट्रैफिक पुलिस का जो पोस्टल चलानिंग है वो लगातार जारी है जितने भी लोग चार पई या वहां चालों को अवैद पारकिंग पर खड़ा करेंगे उसका चलान किया जाएगा आप यह देख सकते ह साफत सिरो में कि किस परकार से जितनी भी गाडियां यहां पर खड़ी हैं उनका पोस्टल चलान हो रहा है इस वीडियो को बार-बार दिखाने का मकसद हमारा यही रहता है कि अगर आप मार्किट में आते हैं जिया अगर आप मार्किट में आते हैं मुख्खे बजारों में तो आप इन चीजों से जरूर बचिएगा अगर आपके पास चार पहिया वहन हैं तो फिर आपका पोस्टल चलान कर दिया जाएगा अगर आप अवैद तरीके से अपनी गाड़ी को खड़ा करते हैं पार्किंग स्थल पर अगर आप अपनी गाड़ी को खड़ा नहीं करेंग तो फिर आपका चलान कर दिया जाएगा इस वीडियो को दिखाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ हमारा यही रहता है और बार बार हम आपको ये वीडियो दिखाते हैं ताकि आप नुकसान से बस सकें आप ये देख सकते हैं किस परकार से जो पोस्टल चलानिंग हो रही है हर्य अधाल यहां पर पोस्टल चलान किया जा रहा है तो निवेदन हमारा सभी से हाल जोड कर यह है कि इस वीडियो को आप जादा से जादा शियर करें ताकि यह जानकारी हर एक तक पहुंचाई जा सके और निवेदन करना चाहेंगे उन गाड़ी चालकों से निवेदन करना चाह यह जाता ये भी एक वीचितर बात है आप अपनी गाड़ी को पार्किंस दल पर ही खड़ा करें और आप यह देख सकते हैं कि किस परकार से पोस्टल चलानी यहां पर हो रही है और जो पोस्टल चलान है वो अब गाड़ी में चस्पा दिया जा रहा है तो इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी अवश्य करें आप ये देख सकते हैं कि किस परकारते जो पोस्टल चलान है वो यहाँ पर चस्पा दिया गया है इस वीडियो को दिखाने का दोस्तों हमारा बार-बार यही मकसद रहता है कि आप सचेत रहिएगा जाग रुक रहिएगा अगर आप मुख्य बजारों में आते हैं और अगर आपके पास गाड़ी है अगर आपके पास गाड़ी है चार पईया वाहन है तो आपको कहीं न कहीं सचेत रहने की आवश्यक्ता है साफ कहें तो आप अपनी गाड़ी को पारकिंग स्थ ट्राफिक पुलिस लगातार क्योंकि जो हारी सीजन है और ऐसे में अतिकर्मन बहुत जादा देखने को मिलता है और उसी को कम करने के लिए आप ये देख सकते हैं कि जो फोस्टल चलानिंग है करनाल ट्राफिक पुलिस द्वारा जरूर की जा रही है तो निवेदन हमारा सभी से हाज जोड़ कर यह है कि अगर आप मुख्य बजारों में आते हैं तो फिर आप अपनी गाड़ी को पार्किंग स्थल पर ही खड़ा करें अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो नुकसान जरूर हो सकता है और यहाँ देख सकते हैं कि किस परकार से पोस्टल चलानिंग यहाँ पर होती हुई दिखाई दे रही है और नुकसान जरूर होता है जो लोग मुख्य बजारों में आते हैं खासतोर से उन गाड़ी चालकों को नुकसान होता है जो गाड़ी चालक अपनी गाड़ी को पार पार्किंग पर अगर आप गाड़ी को खड़ा करेंगे तो फिर नुकसान जरूर हो सकता है और आप यह देख सकते हैं कि किस परकार से पॉस्टल चलानीं यहां पर होती होई दिखाई दे रही है तो जितने भी लोग हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को आप जाधा से जाधा शियर भी अवश्य कर दीजिएगा और पार्किंग सतल की अगर हम बात करें तो पूरानी सब्जी मंडी में हैं और भी जबातागा पार्किंग है सर कहां कहां पार्किंग बनाई गईगे आप द्वारत पुराणे नाजमंदी पुराणे सब्सक्राइब लामनी लग रहा हूं पुराणे तैसील जर्णाली कलोनी तो टोटल कितनी है जी तो क्या चार्जिस क्या होते हैं सर बीस रुपे पर गाड़ी कितने घंटे के लिए वो तो उनमें निदार्द किरके दो चार घंटे ऐसा कि स सिर्फ बीस रुपे लेते हैं तो देखें किस परकार से बीस रुपे आपसे लिए जाएंगे अगर आप अवैद पार्किंग में अपड़ी गाड़ी को खड़ा करेंगे तो फिर चलान किया जा रहा है 500 रुपे का टोइंग चार्जिस भी है जी यह पोस्टल चलाना है तो पार्किंग में अपनी गाड़ी को खड़ा करेंगे तो फिर नुकसान जरूर हो सकता है इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शिर करें हरियाना के करनाल जिले के पुराणी सबजी मंडी रोड की यह तस्वीरे हैं जहांपर आप देख सकते हैं कि कि इस परकार से करनाल ट्रैफिक पुलिस दवारा जो पोस्टल चलानिंग है वो जरूर यहाँ पर देखी जा रही है ताकि क्योंकि तोहारी सीजन है और ऐसे में काफी भीड़ देखने को मिलती है और भीड़ को कम करने के लिए ही पॉस्टल चलानिंग होती हुई नजर आ रही है इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शियर करें अपडेट आपको देते रहें